दोस्तों नमस्कार, फिर से हाजिर हैं आपके साथ हम UP GK के प्रश्नों के लेकर। आइए डिस्कस करते हैं प्रश्नों को। प्रश्न नंबर एक है मित्रों, सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियों के प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? क्या है? सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियों के प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? ऑप्शन ए है मित्रों मिर्जापुर, ऑप्शन बी है सोनभद्र, ऑप्शन सी है खीरी, ऑप्शन डी है बिजनौर। तो सर्वाधिक जनजातीय प्रतिशत वाला कौन सा जिला हो जाएगा? ये सोनभद्र हो जाएगा। ये प्रतिशत में भी ज्यादा है और वैसे भी ज्यादा है, ठीक, संख्या में वैसे भी ज्यादा है, तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, सबसे कम अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है? इसमें सबसे कम अनुसूचित जनजाति पूछा गया है, तो ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है बागपत, ऑप्शन बी है बरेली, ऑप्शन सी है आजमगढ़, ऑप्शन डी है मऊ। तो सबसे कम कहाँ पे है? ये बागपत में है मित्रों। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। सबसे ज्यादा सोनभद्र और सबसे कम बागपत, ठीक, सोनभद्र प्रतिशत में भी और संख्या में भी, और बागपत सबसे कम। अगले प्रश्न पे चलते हैं मित्रों। अगला प्रश्न है, प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति। उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक जनसंख्या वाली कौन सी जनजाति है? ऑप्शन ए है थारू, ऑप्शन बी है गोंड, ऑप्शन सी है चेरो, ऑप्शन डी है खरवार। तो सबसे ज्यादा कौन सी है? ये थारू है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में चलते हैं मित्रों। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सही सुमेलित है? तो इसमें सही सुमेलित करना है। ऑप्शन ए में है खरवार ललितपुर, ऑप्शन बी है भोक्सा बिजनौर, ऑप्शन डी है बैगा बहराइच, ऑप्शन डी है थारू बाराबंकी। तो इसमें केवल एक ही सुमेलित है, ये भोक्सा बिजनौर में पाई जाती है, ठीक। अगले प्रश्न में चलते हैं मित्रों। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार द्वारा प्रदेश की दस नई जनजातियों को कब सूचीबद्ध किया गया था? केंद्र सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश में दस नई जनजातियों को कब जो है सूचीबद्ध किया गया था? इसमें वही ईयर पूछा गया तो बताना है। ऑप्शन ए है मित्रों दो हज़ार एक, ऑप्शन बी है दो हज़ार दो, ऑप्शन सी है दो हज़ार तीन, ऑप्शन डी है दो हज़ार चार। ये नीचे जो छुपा है दो हज़ार चार लिखा है, ठीक। तो कब किया गया था? ये दो हज़ार तीन में किया गया था। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा मित्रों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, पहरिया जनजाति निवास करती है। जनजाति जानते हैं जो जंगलों वंगलों में ज्यादा रहती है, जैसे वहां पे एक सेंटली जनजाति अभी चर्चा में थी, तो वो यूपी की नहीं है, ठीक, बता दे रहे हैं। तो इसमें पहरिया जनजाति निवास करती है, बताया बताना आपको। ऑप्शन ए है सोनभद्र, ऑप्शन बी है बहराइच, ऑप्शन सी है पीलीभीत, ऑप्शन डी है ललितपुर। तो अगर जनजाति हो और उत्तर प्रदेश हो और ऑप्शन में सोनभद्र हो तो आपको कुछ ज्यादा सोचना नहीं, सीधे सोनभद्र पे लगा देना, ठीक। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में चलते हैं मित्रों।
अगला प्रश्न है, थारू समाज में पहले निम्न में से किस प्रकार का परिवार पाया जाता था? जो थारू जनजाति है इसमें पहले किस प्रकार का समाज पाया जाता था? ऑप्शन ए है मित्रों पितृसत्तात्मक, ऑप्शन बी है मातृसत्तात्मक, ऑप्शन सी है उभय सत्तात्मक, ऑप्शन डी है मातृ पितृसत्तात्मक। तो थारू समाज में पहले किस प्रकार की जो है पाई जाती थी, परिवार व्यवस्था पाया जाता था? ये मातृसत्तात्मक पाया जाता है, ठीक, पहले पाया जाता था। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है मित्रों, अगरिया जनजाति निवास करती है। अगरिया जनजाति कहाँ पे निवास करती है मित्रों? ऑप्शन ए है सोनभद्र, ऑप्शन बी है मिर्जापुर, ऑप्शन सी है गाजीपुर, ऑप्शन डी है गाजियाबाद। तो इसमें भी सोनभद्र आ गया है ना, तो आपको यही सही करना है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, कर्मा किस जनजाति का लोक नृत्य है? कर्मा एक लोक नृत्य है जो ये किस जनजाति द्वारा किया जाता है? ऑप्शन ए है मित्रों थारू, ऑप्शन बी है खरवार, ऑप्शन सी है बुक्सा, बुक्सा है, ऑप्शन डी है वैगा। तो कर्मा जो है जनजाति किस जनजाति द्वारा किया जाता है? ये खरवार जनजाति द्वारा किया जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है साथियों, निम्नलिखित में से किस जनजाति में बिरादरी पंचायत पाई जाती है? बिरादरी पंचायत किस जनजाति में पाई जाती है? ऑप्शन ए है मित्रों बुक्सा, ऑप्शन बी है थारू, ऑप्शन सी है पहरिया, ऑप्शन डी है खरवार। तो किस जनजाति में बिरादरी पंचायत पाई जाती है? ये बुक्सा में पाई जाती है मित्रों। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं साथियों। अगला प्रश्न है, अगरिया, वैगा व भुइया अनुसूचित जनजाति मुख्यतः निवास करती हैं। ये अगरिया, वैगा और भुइया अनुसूचित जनजाति किस, किस जिले में निवास करती हैं UTtar PRADESH के? ऑप्शन ए है मित्रों अंबेडकर नगर, ऑप्शन बी है जालौन, ऑप्शन सी है सोनभद्र, ऑप्शन डी है ललितपुर। तो इसमें, इसमें भी आपका सोनभद्र मिल गया ना, तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा मित्रों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, प्रधानमंत्री ने गंगा विलास क्रूज का उद्घाटन कहाँ से किया? मित्रों ये करंट से क्वेश्चन है, हमने इसको कवर कर लिया है। तो अभी पीएम जो है गंगा विलास क्रूज का कहाँ से उद्घाटन किए हैं? आइए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है वाराणसी, ऑप्शन बी है पटना, ऑप्शन सी है कानपुर, ऑप्शन डी है प्रयागराज। तो पीएम ने गंगा विलास क्रूज का कहाँ से उद्घाटन किया है? वाराणसी से किया है। गंगा नदी के किनारे स्थित है ना वाराणसी, वहीं से किया है। ये वाराणसी से असम तक जाएगा क्रूज। टोटल जो है 3200 किलोमीटर का ये अपना दूरी तय करेगा। ठीक, अगले प्रश्न पे चलते हैं मित्रों। अगला प्रश्न है, परिवार नियोजन बीमा योजना शुरू की गई थी। परिवार नियोजन जनसंख्या पे रोक लगाने के लिए था, ठीक। तो ये कब शुरू की गई थी इसको बताना है। ऑप्शन ए है 30 जून 2004, ऑप्शन बी है 30 अक्टूबर 2003, ऑप्शन सी है 30 नवंबर 2002, इसमें 30 छूट गया है, ये है 30 दिसंबर 2005। तो परिवार नियोजन योजना कब शुरू किया गया था? ये 30 दिसंबर 2005 को शुरू किया गया था। ऑप्शन डी इसका सही और सटीक उत्तर हो जाएगा मित्रों।
अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन शुरू हुआ। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, इसको शॉर्टकट में एनएचएम कहते हैं, नेशनल हेल्थ मिशन। ठीक, इसमें ऑप्शन देखते हैं मित्रों। ऑप्शन ए है 15 अगस्त 2002, ऑप्शन बी है 31 मार्च 2003, ऑप्शन सी है 18 जून 2004, ऑप्शन डी है 12 अप्रैल 2005। तो एनएचएम कब शुरू हुआ था? नेशनल हेल्थ मिशन, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन 12 अप्रैल 2005 को शुरू किया गया था। ठीक मित्रों, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, स्वाधार योजना संबंधित है। स्वाधार योजना उत्तर प्रदेश में जो चल रही है किससे संबंधित है? ऑप्शन ए है स्थापत्य कला की प्रतीक इमारतों को मजबूत करना, ऑप्शन बी है संघर्षशील महिलाओं की सहायता करना, ऑप्शन सी है तकनीकी रूप से कुशल लोगों को रोजगार देना, ऑप्शन डी है समय से पूर्व कार्य से अलग हुए कामगारों को प्रशिक्षण देना। तो स्वाधार योजना किससे संबंधित है मित्रों? ये संघर्षशील महिलाओं की सहायता करता है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो मित्र मित्रों क्वेश्चन हमारे डेली इतने ही रहते हैं। क्वेश्चन समाप्त हुए। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।